अनार गाईज अनार एक बहुती मज़ेदार चीज है क्योंकि जब हम इसको चलाते हैं तो इसमेंसे जो फ्लेम बाहर निकलती हैं वह देखने में बहुती सुन्दर लगती हैं लेकिन गाईज कि आपको पता हैं कि इसमेंसे जो फ्लेम बाहर निकलती हैं उसका टेमपरेचर ल लगबग 3000 डिग्री सेंटिग्रेड होता है तो गैस क्या होगा अगर मैं इस अनार को चला के इस लोटे को इसके उपर रख दूँ क्या यह अनार इस लोटे को पिगला पाएगा या फिर नहीं चले इसका रियल लाइफ टेस्ट लेते हैं और फिर देखते हैं कि क्या होता है कर दो ऑम्यूश्यूश्यूश्यूश्यूinding कर दो व 현재 WILL मेंचेट बल्म कर दो जाल झाल झाल गाइज लुक एट दिस इसने हमारे लोटे को ही मेल्ट कर दिया जो की स्टील का बना हुआ था और शने इसके उपर यहाँ पर चेद बना दिया है और यह अंदर की तरफ से पूरा का पूरा सपेद हो चुका है गाइज आप इस चीज चे अंदर जा लगा सकते हैं कि जो हम घर पर अनार चलाते हैं वो कितना ज़्यादा डेंजरस होता हैं इसका जो टेंपरेचर था वो तीनजाद डिक्रीशेंट ग्रेट से भी ज़्यादा चला गया था सो गैज वीडियो अची लगी हो तो एक लाइक जरूर से कर देना हम और इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमाँ चैनल को सब्सक्काइब करना बिल्कुल भी मत बोलना मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर